हेलो बच्चों स्टार्ट करते हैं नाइन चेप्टर की मिसलीनियस एक्सेसाइज का कोशन नमबर 15 बहुत इंपोर्टेंट कोशन है बिटा ये आपके पास वर्ड प्रॉब्लम दी गई है आपको बोला गया है एक विलेज की बात हो रही है उसमें जो पॉपॉलेशन है वो इंक्रीज हो रही है to the at the rate of proportional मतलब हम let कर लेते हैं बिटा यहाँ पे population of the village तो वो आपने ले लिया भी y ले लिया ठीक है तो time ले लेते हैं हम यहाँ पे t ठीक है बिटा time हम equal कर लेते है t के और population है y तो आपको बोला गया है जो population है वो क्या हो रही है increase हो रही है at the rate of proportional ठीक है proportional to the number of its inhabitants present at any time मतलब वहाँ पे जो उस time लोग रह रहे थे उनी के according हमारी जो population थी उस time की population थी वो increase हो रही थी तो मतलब हमारे पास जो population है वो क्या हो जाएगा proportional हो जाएगी किसके population के ही ठीक है जो वहाँ पे उस time population रह रहे थी अब इसी को आप कैसे लिखेंगे dy upon dt अब proportional sign is equal to करेंगे इसको और इसको हटाएंगे तो k आजाएगा ky ठीक है बटा फिर हमारे पास आजाएगा इसी को हम equation बना लेंगे dy upon में आजाएगा y और ये k के साथ आजाएगा dt ठीक है यहाँ तक हमने question कर लिया आगे आपको बोला है if the population of the village was 20,000 in 1999 मतलब starting का जो आपको time दिया गया है बोला गया है 1999 में आपके पास population ये थी तो बच्चे हमारे पास अगर 99 मतलब ये case बन गया first यहाँ पे 99 आप लिखेंगे in in 1999 मतलब यहाँ पे t जो time है वो zero हो गया starting time है तो ये हम इसको zero ले लेंगे और इसमें बोला गया है आपकी population जो है वो 20,000 थी कितनी थी 20,000 फिर आपको आगे बोला गया है and 25,000 in the year 2004 फिर आपके पास in 2004 में आपके पास जो population है वो होगी 25,000 थीक है but यहाँ पे यह difference देखेंगे 2004 में से अगर यह निकालेंगे तो t हमारे पास five year आ रहा है ओके बेटा आगे आपको बोला है what will be the population of the village in 2009 आपके पास 2009 में population कितनी होगी in 2009 population कितनी होगी मतलब time हो गया 2009 को अगर हम इसमें से निकालें तो यह हो गया 10 year तो आपको population मतलब why जो है वो fine करके बताना है ठीक है clear है एक बार question फिर से देख लीजिए population of the village increases continuously at the rate proportional to the number of its inhabitants present at any time मतलब आपको बोला गया जो population उस time रह रहे थी village में उसी के proportional में आपके पास क्या आएगा जो population increase हो रही है ठीक है तो यह ले लिए increase in population proportional का sign और जो population रह रहे थी ठीक है इसके बाद आप proportion sign हटाएंगे is equal to आएगा इसके लिए हमारे पास कोई constant number आता है तो यह equation आगी अब आप इसको variable separable method से solve कर लेंगे यह आजाएगा log y और यह आजाएगा k t plus c इसको ले लेंगे हम first equation ठीक है अब हमारे पास first case में बोला गया था time 0 पे हमारे पास y यह था तो आप लिखेंगे when t is equal to 0 y is equal to 20,000 तो यहाँ पे y लगाएंगे log 20,000 और t 0 हो गया तो यह term 0 होगी c की value आगी अब इसको put करेंगे in first equation put c is equal to log 20,000 in first equation तो यह आजाएगा हमारे पास log y is equal to k t plus log 20,000 तो यह आजाएगा इसके बाद हमारे पास बोला गया है second case in 2000 लिए तो आप लिखेंगे when t is equal to 5 y is equal to 25,000 तो हमारे पास t क्या है 5 तो y क्या है 25,000 log 25,000 is equal to t है 5 तो 5 k आजाएगा यहाँ पे 5 k ठीक है plus log 20,000 आगे हम यहाँ पे इसको solve कर रहे हैं तो यह आजाएगा log यह पेटा यह और यह तो log आजाएगा log 25,000 माइनस log 20,000 is equal to k k कितना है 5 तो यह आजाएगा 5 k यह हो गया आपके पास log a upon में b 25,000 माइनस upon में 20,000 5 k यह 3 0 कट 5 के टेवर से 5 4 तो 5 5 तो यह आजाएगा 5 k इस साइड लिख लीजिए log 5 upon 4 तो यह आजाएगा k is equal to 1 by 5 log 5 by 4 ठीक है यह k की value आगी आपके पास इसको ले लेंगे आप equation 1 हो गया हमारे पास equation और इसको ले लो equation 2 ठीक है चलिए अब k की value आगी अब आप देखेंगे आपको next बोला गया है यहाँ पे in 2009 में t हमारा 10 था और y क्या होगा population क्या होगी तो आप लिखेंगे when t is equal to 0 तो what is y ठीक है तो आप क्या करेंगे बच्चे यहाँ पे k की value जो आई है first equation में डालेंगे first equation यह और यहाँ पे t की value डालेंगे और c की value डालेंगे ठीक है आप लिखेंगे from first equation log y is equal to k हमारे पास है 1 by 5 log 5 by 4 फिर t t की value है हमारे पास 10 यह आ गया यह 10 लगाया आपने plus c की value है हमारे पास log यहाँ से ले लेंगे c की value 20,000 ठीक है यह आ गया अब आप इस साइड आ जाए उपर यहाँ पे देख रहे हैं log by बटे यह हो गया n log m तो यह आ जाएगा log 5 5 by 4 की पार 2 2 नहीं है 5 है यहाँ पे क्या पार चल रही है आपकी 5 by 4 की पार 1 by 5 ठीक है 1 by 5 की बज़ाए यह 10 जो है यह cutting हो जाएगी क्योंकि 10 multiply में है आपके पास तो आप क्या करेंगे 10 को आगे लिख लेते हैं हम cutting कर लेते हैं इसकी तो यह आ गया log log है यह सुरी क्या है log 5 by 4 यहाँ पे 1 by 5 था यह 10 आपने यहाँ multiply में लिखा ठीक है cutting हुई 2 आ गया यह 2 आ गया आपके पास 2 log तो यह पार आगी इसकी 2 ठीक है प्लस log 20,000 अब अच्छे यहाँ पे log है यह y इसको solve कर लेंगे आप तो log 25 और 16 प्लस log 20,000 और यहाँ पे log y is equal to log a प्लस b का क्या आजाएगा formula 25,16 multiply में 20,000 अब log से log cut y is equal to cutting कर लेंगे बिटा यह 25 multiply 16 से करेंगे 16, 1 जा और 4 और 0, 16, 2 जा 32 फिर यहाँ पे 8 और 0, 16, 5 जा यह आ गया इसको आप 1, 2, 5, 0 multiply करेंगे 25 से तो हमारे पास 12, 5, 0 multiply 2, 5 तो यह 0, 5 से 75 ओ सारी 5, 5, 5 is the 25, 5, 2 is the 10, 10, 2, 12, 5, 1 is the 5 और एक 6 यह 2 से करेंगे 0, 2, 5 is the 10, 2, 2 is the 4 और 5, 2, 1 is the 2, 0, 5, 2, 1, 3, 3, 1, 2, 5, 0, why आपकी population जो यह आगे तो आप लिखेंगे hence last में जो बोला है population of the village आप लिखेंगे population of the village population of the village in 2009 is, is नी was, was 3, 1, 2, 5, 0, ठीक है यह होगी अब यहाँ पर will भी है तो will लिख लो यहाँ पर 2009 will यह आ जाएगा ठीक है 3, 1, 2, 5, 0 अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my youtube channel thank you